Welcome to lesson number 1। ये है Google Ads की इंट्रोडक्शन वीडियो। हम जानेंगे कि Google Ads कितने टाइप के होते हैं, कैसे काम करते हैं। ठीक है जी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले वाई Google Ads। आप देखो, अभी अगर आप देखोगे ना, डिजिटल मार्केटिंग की जो ओवरऑल इंडस्ट्री है, इसमें दो प्लेयर डोमिनेट करते हैं। पहला Facebook ads and then we have Google ads. जो Google Ads है वो फेसबुक से बड़ा प्लेयर है। Google Ads पे फेसबुक एड्स से ज्यादा पैसे लोग खर्च करते हैं। Google Ads पुराना एड नेटवर्क भी है compare to Facebook, plus Google ads Facebook ad से एक्सपेंसिव भी ज्यादा है, प्लस Google Ads के जो प्रोडक्ट हैं जैसे कि सर्च एड हो गया, वो बहुत ज्यादा कारगर भी हैं compare to Facebook ads, right. ऐसा नहीं है कि फेसबुक एड्स कारगर नहीं है, बट आगे जो आप इस कोर्स में समझोगे कि कई चीजें ऐसी हैं जिसमें Google Search ads को थोड़ा सा एडवांटेज है कंपेयर टू फेसबुक एड्स। ठीक है, तो Google Ads कितने टाइप के होते हैं, तो मेन अगर आप देखोगे तो Google Ads को आप चार कैटेगरी में बांट सकते हो। तो पहले हम उसको देखते हैं वो क्या-क्या है, देन हम उसको एक-एक को डिस्कस करेंगे कि वो कैसे काम करते हैं। सबसे पहले Google Search ads, ठीक है, और उसके बाद आता है आपका Google display ads, then we have Google shopping ads, then we have YouTube ads. तो ये मेजर चार कैटेगरीज हैं जिसमें कि आप Google Ads को बांट सकते हो। ठीक है, number 1 Google search ads, number 2 Google display ads, number 3 Google shopping ads and number 4 YouTube ads. ठीक है, तो ये मेन चार कैटेगरी में आप Google Ads को बांट सकते हो। तो अब हम देखते हैं कि ये चारों एड्स किस किस टाइप की होती हैं। तो सबसे पहले आती हैं Google Search ads. तो जैसा आप नाम से समझ सकते हो, अगर आप गूगल पे जाके कुछ सर्च करो और वहां जो आपको एड दिखे उसे हम कहते हैं Google Search ads. ठीक है, तो एक एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं। सपोज करो मैंने लिखा डॉक्टर नियर मी, ठीक है, अब आप देखो ये सबसे ऊपर कुछ रिजल्ट आया और यहां पे देखो क्या लिखा हुआ है, एड। ये देखो ग्रीन में लिखा हुआ है एड, मतलब ये क्या है, Google Search ad. प्लस आप नीचे आओगे तो फिर आपको दिखेंगे एड्स, ये देखो ऐड लिखा हुआ है, यहाँ भी ऐड लिखा हुआ है, यहाँ भी ऐड लिखा हुआ है। तो ये है Google Search ads. और ये जो बाकी रिजल्ट्स हैं जिन पे ऐड नहीं लिखा हुआ, ये आते हैं थ्रू एसईओ, ठीक है, थ्रू एसईओ। और जहां पे ये ऐड लिखा है, this is part of Google search ads, ठीक है। और आप एक चीज देखो, यहां पे खाली टेक्स्ट लिखा है, क्या यहां पे आपको कुछ इमेज दिख रही है, कोई फोटो दिख रही है, कोई वीडियो दिख रही है? नहीं दिख रही। तो ये कौन सी एड्स हैं? ये है टेक्स्ट एड्स, ठीक है। ये कौन सी एड्स हैं? टेक्स्ट एड्स, ठीक है जी, बहुत ही आसान। तो पहला था Google search ads, then we have Google display ads, ठीक है। अब गूगल डिस्प्ले एड्स क्या होती हैं? तो सपोज करो मैं गया इस वेबसाइट पे, क्रिक बज पे। अब आप देखोगे क्रिक बज पे मुझे कुछ दिखेंगे बैनर्स, जैसे ये बैनर दिख रहा है, प्लस ये देखो ये बैनर दिख रहा है, और देखो नीचे और देखो ये बैनर दिख रहा है। ये सब किसके पार्ट हैं? ये पार्ट हैं गूगल, देखो ये बैनर दिख रहा है, तो ये किसके पार्ट हैं? गूगल डिस्प्ले एड्स। जैसे अगर आप यहां क्लिक करोगे ना तो देखो आ रहा है एड्स बाय गूगल, तो ये है, देखो आ रहा है, ये भी गूगल का है। तो ये सब किसके पार्ट हैं? गूगल डिस्प्ले एड्स, ठीक है, बहुत ही ज्यादा सिंपल। अब देखो गूगल डिस्प्ले एड्स के थ्रू आप 90% से ज्यादा इंटरनेट यूजर्स तक पहुंच सकते हो। ये इतने पावरफुल हैं गूगल डिस्प्ले एड्स। तो आपने देखा सर्च एड्स क्या होते हैं, जैसे आप गूगल पे जाके सर्च करते हो उसे हम कहते हैं सर्च एड। अब इनमें बड़ी सारी चीजें हैं जो कि आपको समझनी पड़ेंगी, बट एक ओवरव्यू आप देख लो कि ये होता क्या है। गूगल डिस्प्ले एड, आप किसी वेबसाइट पे गए, वहां बैनर दिख रहा है और उस बैनर को हम बोलते हैं, जैसे ये बैनर है, जैसे ये है गूगल डिस्प्ले एड्स, ठीक है। अब इसमें भी बड़ी सारी चीजें हैं, गूगल डिस्प्ले एड्स में भी अलग-अलग टाइप के बैनर होते हैं, कैसे मैं अपने पे बैनर दिखा सकता हूं, तो वो सब एक ब्रॉड, अ, डीप कॉन्सेप्ट है। पहले आप एक ओवरव्यू समझ लो कि आप किसी वेबसाइट पे गए और वहां पे बैनर दिख रहे हैं, तो मैक्सिमम जो बैनर दिख रहे हैं उसमें से 90% बैनर होते हैं गूगल डिस्प्ले एड्स के। कुछ बैनर और हैं जो हम दूसरे एड प्लेटफॉर्म्स के थ्रू चला सकते हैं, बट वो 90% से ज्यादा होते हैं गूगल डिस्प्ले एड्स वाले बैनर। आगे आप लेसन्स में समझोगे कि और कौन-कौन से बैनर होते हैं। Then we have Google shopping ads, बड़ी मजेदार एड है। सपोज मैं सर्च मारता हूं एडिडास शूज, अब देखो एड दिख रही है और यहां पे मुझे जूते दिख रहे हैं, इमेज दिख रही है।
और इसे क्लिक करके मैं जाके प्रोडक्ट खरीद सकता हूं। तो इसे हम कहते हैं गूगल शॉपिंग एड्स। ठीक है जी, क्या कहते हैं? गूगल शॉपिंग एड्स, जहां पे मैं जस्ट प्रोडक्ट को क्लिक करूं और खरीद लूं। अब एक चीज ध्यान दो, इसके नीचे भी ऐड दिख रही है, बट क्या इस ऐड के अंदर आपको प्रोडक्ट दिख रहा है? नहीं दिख रहा। तो ये कौन सी ऐड है? तो ये ऐड है Google search ad, Google search ad, ठीक है। And the last one is YouTube ads, ठीक है। लास्ट क्या है? YouTube ads. जब आप YouTube पे जाते हो आपको बड़ी सारी एड्स दिखती हैं, है ना। आप कोई भी वीडियो देखते हो बीच में ऐड आ जाती है, तो वो किसके थ्रू आ रही है? YouTube ads के थ्रू। गूगल अगेन कौन, कौन कंट्रोल करता है YouTube ads को? गूगल, ठीक है। कई बार क्या होता है, आप अपने फीड पे हो और आपको सजेस्टेड वीडियो दिखती है एज अ एड, तो वो किसका पार्ट है? अगेन YouTube ads, ठीक है जी। तो ये चार मेजर टाइप के हैं एड्स जो कि आप गूगल से रन कर सकते हो। डिस्प्ले एड में एक और एड आती है and that is Gmail ads. Gmail ads, कई बार क्या होता है, आप जीमेल पे हो, आप प्रमोशन टैब खोलोगे ना, वहां पे आपको एड्स दिखते हैं, ठीक है। वो किसके पार्ट है? जीमेल एड्स का। और जीमेल एड्स पार्ट है डिस्प्ले एड्स का, और डिस्प्ले एड्स किसका पार्ट है? अगेन आपको पता ही है, Google Ads, ठीक है। तो मेजर चार कैटेगरी में हम बांट सकते हैं। सर्च एड, जैसे गूगल पे जाके आप कुछ सर्च करते हो तो जो आता है वो है सर्च एड का। Then we have display ad, जो बैनर्स दिखते हैं वो सारे most of the banners are part of Google display ads. Then we have Gmail ads, जो आपके इनबॉक्स में दिखती है, आपको प्रमोशन टैब में दिखता है। देन है शॉपिंग एड्स, आप गूगल पे कुछ सर्च करते हो आपको प्रोडक्ट दिखता है, this is shopping ad. Then we have YouTube ad, जो आपको YouTube पे एड्स दिखती है। तो ये चार मेजर कैटेगरीज हैं Google Ads की, ठीक है। So that's it from today's lesson. आज आपने सीखा कि Google Ads कितने टाइप की होती हैं, ठीक है जी। Thank you so much.